हेलो दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान हाईकोर्ट LDC पेपर 12 मार्च को जो पेपर लगा है उसकी दोस्तों आज मैं आपको बिल्कुल शुद्ध Answer key है वो यहाँ पर बताने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे हिंदी व्याकरण के जो 50 प्रश्न पूछे गए हैं उसकी Answer key बताऊंगा और आप अपना स्कोर है वो जरूर चेक करें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। बहुत ही शानदार लेवल का ये पेपर था, ठीक है। आप अपना स्कोर है वो आसानी से चेक कर सकते हैं, बिल्कुल शुद्ध Answer key है ये, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे पहला प्रश्न है, अज का अर्थ नहीं है, बताइए अज का अर्थ क्या नहीं है। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा शिव। अज का अर्थ है शिव नहीं है, 3 नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, बाकी ब्रह्मा विष्णु और सर्प तीनों है। आगे देखिए, शुद्ध अर्थयुक्त शब्द युग्म है तो वो कौन सा है, शुद्ध पूछा है, ठीक है। तो दोस्तों शुद्ध है इसमें जरा, वृद्धावस्था, जरा, थोड़ा सा, ठीक है। तो ये अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा 4 नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए 3 नंबर का प्रश्न है, कौन सा शब्द पतंग का अर्थ बोधक नहीं है। पतंग का अर्थ बोधक नहीं है तो दोस्तों देखिए आकाश, पक्षी, सूर्य तीनों है लेकिन शलभ नहीं है दोस्तों। राइट आंसर इसमें 4 नंबर ऑप्शन सही। 4 नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए उत्कर्ष का विलोम है। उत्कर्ष का विलोम क्या हो जाएगा, अपकर्ष हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा, अपकर्ष। 2 नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, अपकर्ष। आगे देखिए कर्मवाच्य का उदाहरण है, तो दोस्तों कर्मवाच्य का उदाहरण कौन सा है दोस्तों, यहाँ पर देखिए चिट्ठी भेजी गई, चिट्ठी भेजी गई, ये कर्मवाच्य का क्या है, उदाहरण है। तो यहाँ पर अपना इसमें 1 नंबर ऑप्शन सही। आप अपना स्कोर है वो साथ में चेक करते हुए चलना है आपको, ठीक है। आगे देखिए अनुरक्त का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द कौन सा है, विपरीतार्थी शब्द कौन सा है अनुरक्त का, तो दोस्तों अनुरक्त का हो जाएगा क्या हो जाएगा, विरक्त। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर 2 नंबर ऑप्शन सही, विरक्त, ठीक है। आगे देखिए योग का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है, तो दोस्तों योग का क्या हो जाएगा, योग का हो जाएगा वियोग, राइट आंसर हो जाएगा 2 नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए मरने की इच्छा हेतु उपयुक्त शब्द है, तो वो शब्द है दोस्तों मुमूर्षा, कौन सॉरी मुमूर्षा, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा 2 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही है, मुर्मुर्षा, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए यहाँ पे अरुण का अर्थ नहीं होता है, अरुण का अर्थ क्या नहीं होता, तो दोस्तों लाल होता है, प्रभात होता है, सूर्य होता है, लेकिन यहाँ पर सोना नहीं होता, 4 नंबर का ऑप्शन सही। आगे देखिए खग जाने खग की ही भाषा लोकोक्ति का निकटतम अर्थ है। दोस्तों खग जाने खग की ही भाषा, तो दोस्तों यानी कि चालाक ही चालाक की बात को समझ सकता है, ये अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा 4 नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए 11 नंबर का प्रश्न है, संधि से निर्मित सही शब्द कौन सा है। संधि से निर्मित सही शब्द है वो शब्द है दोस्तों कौन सा, तो वो है महाश्वरी, महा प्लस ऐश्वर्य, यानी कि महेश्वरीय। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, ये शब्द इसमें सही दे रखा है। आगे देखिए, घी खाया बाप ने सूंघो मेरा हाथ लोकोक्ति का अभिप्राय है। घी खाया बाप ने सूंघो मेरा हाथ लोकोक्ति का अभिप्राय है। तो दोस्तों वो अभिप्राय क्या है? तो वो है दूसरों की कीर्ति पर डीग मारना, दूसरों की कीर्ति पर डीग मारना। यहाँ पर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है, देखिए अशुद्ध अर्थयुक्त शब्द युग्म है, अशुद्ध अर्थयुक्त शब्द युग्म है तो वो कौन सा है? दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर देखिए आवरण यानी कि भरण पोषण, आमरण यानी कि मरण पर्यंत, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है, सुमेलित कौन सा नहीं है मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। देखिए नापाक इरादे से की जाने वाली मंत्रणा, मंत्रणा दुर्भिसंधि, ये दोस्तों इसमें सुमेलित नहीं है, ये गलत दे रखा है। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सही संधि विच्छेद नहीं है, तो कौन सा इसमें सही संधि विच्छेद नहीं है? अब आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, देखिए नी प्लस ऊन, ठीक है, ये दोस्तों यहाँ पर है वो गलत दे रखा है, ठीक है, ये यहाँ पर विसर्ग लगा हुआ है दोस्तों, तो ये इसमें गलत दे रखा है इसमें, ठीक है, तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए विरल का विलोम है, तो दोस्तों विरल का विलोम क्या हो जाएगा? विरल का विलोम हो जाएगा दोस्तों सरल, क्या हो जाएगा? सरल। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए आ उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, आ उपसर्ग का प्रयोग किसमें नहीं हुआ है दोस्तों? देखिए आकस्मिक में आ उपसर्ग नहीं लगा हुआ है, तो यहाँ पर इसमें दो नंबर ऑप्शन सही। नेक्स्ट, किस शब्द युग्म का अर्थ भेद क्रमशः सुसंगत नहीं है? क्रमशः सुसंगत किसका नहीं है? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों परिच्छद, परिच्छेद, ठीक है, तो दोस्तों ये अपना इसमें गलत दे रखा है, ये उल्टा दे रखा है, ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए शुद्ध शब्द कौन सा नहीं है, राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए निरावलंब, ये ये गलत शब्द दे रखा है यहाँ पे, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट, प्रलय का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? तो दोस्तों प्रलय का विपरीतार्थक शब्द होगा वो होगा सृष्टि, क्या होगा? सृष्टि। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, सृष्टि, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए ये प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, ये प्रत्यय का प्रयोग किस में हुआ है? तो ये हुआ दोस्तों भवदीय में, ठीक है, तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन सही, भवदीय। आगे देखिए पानी का पर्याय नहीं है, पानी का पर्याय किसमें नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अंबु, जीवन, सलील, द्रव, द्रव में नहीं है दोस्तों, राइट आंसर इसमें दो नंबर ऑप्शन सही।
नेक्स्ट आगे देखिए, विलोमता नहीं है, बताइए विलोमता किसमें नहीं है? तो यहाँ पर देखिए लंबा चौड़ा, ठीक है, तो ये इसमें क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत हो जाएगा। लंबा का क्या होगा, छोटा, ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें लंबा का बोना होगा। राइट आंसर इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अशुद्ध वाक्य है दोस्तों, अशुद्ध वाक्य कौन सा है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, देखिए अश्वमेघ का घोड़ा पकड़ा गया, ये गलत हो जाएगा दोस्तों, अश्वमेघ, अश्वमेघ नहीं होता, अश्वमेध होता, ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अशुद्ध अर्थ वाला शब्द युग्म है तो कौन सा है वो? तो वो है दोस्तों देखिए यहाँ पे जरठ, और यहाँ पर देखिए जठर, जठर बोलते हैं पेट की आग को, ठीक है, तो यहाँ पर यानी कि भूख को, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, ये गलत दे रखा है इसमें। आगे देखिए किस सामासिक पद का विग्रह त्रुटिपूर्ण है? त्रुटिपूर्ण किसमें है? तो देखिए नरबली, नर के लिए बलि, नरबली, नर के लिए बलि नहीं होता, ठीक है, नर की बलि होता है। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन सही। नेक्स्ट आगे देखिए किस विकल्प के सभी शब्द शुद्ध है? सभी शब्द शुद्ध हैं, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, देखिए दिवारात्र, शैथिल्य और कौनते, ये शब्द है, ये दोस्तों यहाँ पर शुद्ध शब्द है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए स्पष्ट को प्रमाण की जरूरत नहीं पड़ती, भाव को व्यंजित करने वाले व्यंजित करने वाली लोकोक्ति है, तो वो कौन सी है? स्पष्ट को प्रमाण की जरूरत नहीं पड़ती, सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों हाथ कंगन को आरसी क्या, हाथ कंगन को आरसी क्या, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। 29 नंबर प्रश्न है, किस विकल्प में सभी शब्द अशुद्ध है? किस विकल्प में सभी सभी शब्द अशुद्ध है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पदोन्नति, बेचैन। यहाँ पर इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए किस सामासिक पद का विग्रह त्रुटिपूर्ण है? किस सामासिक पद का विग्रह त्रुटिपूर्ण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें सुरताल, यानी कि सुर के लिए ताल। चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अनुपसर्ग का उदाहरण नहीं है, अनुपसर्ग का उदाहरण किसमें नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अनुचित, अनुचित के अंदर दोस्तों यहाँ पे अनु उपसर्ग है वो नहीं लगा हुआ, तो दोस्तों यहाँ पे इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए गुण संधि का उदाहरण है दोस्तों, गुण संधि का उदाहरण कौन सा है? जहां पर भी आपको ऊपर एक मात्रा दिख जाए गुण संधि है, महोत्सव में एक मात्रा दिख रही है आपको, तो ये क्या है दोस्तों, इसमें गुण संधि का प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए लय प्रत्यय से निर्मित शब्द नहीं है, तो दोस्तों वो कौन सा है?
तो दोस्तों यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा आ, काजल, काजल के अंदर ल प्रत्यय नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर अपना चार नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए अशुद्ध अर्थ वाला शब्द युग्म कौन सा है? तो दोस्तों वो है यहाँ पर देखिए आश्रय हृदय आश्रय शरण, ठीक है, ये गलत दे रखा है यहाँ पे आश्रय, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे अन्य प्रत्यय से रहित शब्द है, अन्य प्रत्यय से रहित शब्द कौन सा है? तो वो है दोस्तों स्मरणीय, कौन सा है? स्मरणीय, तो राइट आंसर हो जाएगा आ, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए कर्मवाच्य का उदाहरण नहीं है, कर्मवाच्य का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो वो है दोस्तों इसमें देखिए धूप में चला नहीं जाता, धूप में चला नहीं जाता, ये कर्मवाच्य का उदाहरण नहीं है, तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए किस विकल्प में समश्रुत शब्दों का अर्थभेद सही नहीं है, किस विकल्प में समश्रुत शब्दों का अर्थभेद सही नहीं है? तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों निर्जर, निर्जर झरना निर्झर जो बूढ़ा ना हो, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए किस विकल्प के एक ही शब्द में नी उपसर्ग प्रयुक्त नहीं हुआ है, नी उपसर्ग प्रयुक्त नहीं हुआ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा, तो वो है दोस्तों निर्यात निश्चित, तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इनमें से कौन सा शब्द बादल का पर्याय नहीं है, बादल का पर्याय कौन किसमें नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए घट, घट है, ये बादल का पर्याय नहीं है, यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए गाय का पर्यायवाची शब्द नहीं है, गाय का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? तो वो है दोस्तों देखिए यहाँ पे मंदार, ये गाय का पर्यायवाची शब्द है वो नहीं है, तो यहाँ पर राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है किस विकल्प में मुहावरा व अर्थ संगत असंगत है? तो दोस्तों असंगत कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सिर पर सवार होना, तो दोस्तों यहाँ पे बहुत क्रोधित होना, ये गलत दे रखा है यहाँ पे, तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट है किस विकल्प में सभी शब्द शुद्ध है? तो सभी शब्द शुद्ध किस में है? तो दोस्तों देखिए हतोत्साह और धनाढ्य, इसमें दोस्तों सभी शब्द है वो शुद्ध है, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए किस विकल्प में कोई भी शब्द अशुद्ध नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सर्वोपरि, यानी कि सर्वोपरि, प्रज्वलित और पैतृक, इन तीनों के अंदर दोस्तों अशुद्ध शब्द नहीं है, तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए शुद्ध वाक्य है, तो दोस्तों शुद्ध वाक्य कौन सा है? दोस्तों यहाँ पर देखिए मैं पहुंचा ही था जबकि वह आ गया, ठीक है, ये शुद्ध वाक्य है, तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए व्यंजन संधि से संबंधित शब्द है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों जगदीश, जगत प्लस ईश, तो यहाँ पर इसमें चार नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए किस सामासिक पद का विग्रह सही नहीं है? तो दोस्तों किसका विग्रह सही नहीं है? यहाँ पर देखिए सत्याग्रह, सत्य का आग्रह, ये इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, ठीक है, सत्य के लिए आग्रह, ठीक है।
ये होगा। आगे देखिए किस विकल्प में विपरीतार्थक शब्द नहीं है, तो विपरीतार्थक शब्द किस में नहीं है, तो वो जाएगा दोस्तों इसमें देखिए आपको पता चल गया होगा दोस्तों, इसमें देखिए हर्ष विस्मय ये गलत दे रखा है दोस्तों, ठीक है, तो यहाँ पर 3 नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए पितृनुमति शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा, तो दोस्तों ये हो जाएगा इसमें पितृ प्लस अनुमति, तो यहाँ पर अपना इसमें 2 नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द नहीं है, तो सार्थक शब्द कौन सा नहीं है, तो वह है दूत का कार्य दोते, 1 नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा दोते। आगे देखिए द्रौपदी का पर्यायवाची नहीं है, बताइए द्रौपदी का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, वो है दोस्तों पांचालिका, पांचालिका है ये दोस्तों द्रौपदी का पर्यायवाची नहीं है, तो यहाँ पर इसमें 3 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ मैंने ये हिंदी व्याकरण के प्रश्न है वो मैंने यहाँ पे आपको 50 प्रश्न है वो करवा दिए हैं। अब आपका स्कोर कितना है वो आपको पता चल गया होगा। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन है वो आपके पास में निरंतर पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।